नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके लिए आर्मी की भर्ती के बारे में बहुत बड़ी अपडेट। तो आप सभी को पता है कि दोस्तों 1 जुलाई से यहां पर जो है वो आर्मी की भर्ती फिर से शुरू कर दी गई है। तो जहां जहां पर भी भर्ती पोस्टपोन्ड हो चुकी थी या फिर अभी तक शेड्यूल निकला ही नहीं था, वहां पर दोस्तों भर्ती का शेड्यूल आ चुका है। भर्ती जो पोस्टपोन्ड हुई थी उनको दोबारा से रिकमेंसमेंट किया जा रहा है, ठीक है। तो कल मैंने एक वीडियो डाली थी, अगर आपने उसको नहीं देखा है तो उसको भी देख लेना, जिसमें मैंने आपके लिए बताया था कि जयपुर एआरओ ने सबसे पहले भर्ती निकाल दी है, जिसके आवेदन भी 30 जून से शुरू हो चुके हैं, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों आर्मी भर्ती के बारे में। और यहाँ पर दोस्तों सभी पदों के भर्ती होने वाली है, soldier GD, soldier clerk, technical, nursing assistant और ट्रेड्समैन। तो अगर आप दोस्तों 8 पास भी हैं, मतलब आपने 8वीं क्लास पास किया है और आप आर्मी में भर्ती होना चाहते हैं, तो आप ट्रेड्समैन की भर्ती देखते आर्मी में भर्ती हो सकते हैं, ठीक है। तो इस समय हम हैं आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट पर, आप देख सकते हैं join Indian army dot N I C dot in पे हम हैं इस समय। तो यहाँ पर दोस्तों हम यहाँ पर ये जो सेकंड वाला है इसको खोल लेते हैं और इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं। डाउनलोड करने के बाद में दोस्तों मैं आपको इसको थोड़ा सा जूम करके दिखाऊंगा, जिससे आप अच्छी तरह से पढ़ सकें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं army recruiting office Hisar Haryana. तो ये जो दोस्तों आज की भर्ती है वो हिसार एआरओ के लिए है, जो कि हरियाणा में आता है। तो यहाँ पर दोस्तों हम आपके लिए पूरी खबर क्या है पढ़ के बताएंगे। इस वीडियो में मैं आपके लिए सब कुछ बताने वाला हूँ कि ये भर्ती किस किस कैटेगरी की होने वाली है, इसके ऑनलाइन आवेदन कब से शुरू होंगे, इसका एग्जाम कब होगा, फिजिकल कब होगा, पूरी की पूरी जानकारी इसको मैं देने वाला हूँ। और आपके साथ साथ इसमें मैं आपको ये भी बताऊँगा कि दोस्तों यहाँ पर जो आपकी एजुकेशन क्यूआर होगा वो क्या होगा, आपके फिजिकल क्या होगा, पूरी जानकारी इस वीडियो में मैं आपके लिए देने वाला हूं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि दोस्तों सब्सक्राइब करने में आपका कोई भी पैसा नहीं जाता है, आपका कुछ भी नहीं जाता, आपको केवल ये जो लाल वाला बटन है इसको दबाना है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों ये जो भर्ती है वो 30 जुलाई से 8 अगस्त के बीच में होना है, ठीक है। तो पूरी खबर क्या है पढ़ के आपको बता देते हैं। Army recruitment rally will be held for eligible candidates of districts of Hisar, Jind, Fatehabad and Sirsa. तो ये जो दोस्तों भर्ती है वो हिसार, जींद, फतेहाबाद और सिरसा डिस्ट्रिक्ट्स के लिए है, जो कि हरियाणा में है। भर्ती शुरू होगी आपकी 30 जुलाई 2020 से 8 अगस्त 2020 एट शहीद भगत सिंह स्टेडियम, ठीक है। शहीद भगत सिंह स्टेडियम में आपकी ये भर्ती होगी, सिरसा में है जो हरियाणा में, ठीक है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है दोस्तों वो आपके स्टार्ट हो चुके हैं 31 मई 2020 से 14 जुलाई 2020 तक। तो अगर आपने अभी तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप इस भर्ती के लिए जल्दी से रजिस्ट्रेशन कर दें, अभी आपके लिए 14 जुलाई 2020 तक का टाइम बचा हुआ है। तो इस भर्ती में रजिस्ट्रेशन करने के बाद में दोस्तों आपके पास में जो Admit Cards हैं वो 15 जुलाई से 29 जुलाई के बीच में आपको एडमिट कार्ड मिल जाएंगे। तो वही एडमिट कार्ड लेकर आपके लिए पहुंचना है शहीद भगत सिंह स्टेडियम में, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम बात करते हैं यहाँ पर सोल्जर जनरल ड्यूटी। सबसे पहले बात करते हैं सोल्जर जनरल ड्यूटी, इसको हम सोल्जर gd भी बोलते हैं। तो इसके लिए एज लिमिट होगी आपकी साढ़े सत्रह साल से इक्कीस साल तक। तो अगर आपकी एज साढ़े सत्रह से इक्कीस साल तक है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में होना अनिवार्य है, ठीक है। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ इस डेट के दी, ये जो डेट दी हुई है इसके बीच में है तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों जो आपकी हाइट है वो एक सौ सत्तर सेंटीमीटर और वेट पचास के जी और चेस्ट सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ पर आपको बता दें एजुकेशन क्यूआर आपका क्या होगा, ठीक है। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपके लिए सिंपल टेंथ पास चाहिए। उसके बाद में दोस्तों एक इनकी जो कंडीशन है वो ये है कि आपके किसी भी सब्जेक्ट में तैंतीस परसेंट मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए और आपके जो टोटल परसेंटेज है वो फोर्टी फाइव मार्क्स से कम नहीं होनी चाहिए। उसके बाद में दोस्तों आजकल जो है वो टेंथ क्लास में ग्रेडिंग सिस्टम चल रहा है, तो मिनिमम डी ग्रेड होना चाहिए आपके पास में, जो कि तैंतीस से चालीस परसेंट को इंडिकेट करता है। तो अगर आपके पास में डी ग्रेड है तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों हम यहाँ पर इंडियन गोरखा ऑल कैटेगरी, ठीक है। तो इंडियन गोरखा की यहाँ पे जो भर्ती है वो as applicable in their category, जो भी कैटेगरी है इनके उसके लिए एप्लीकेबल होगा। उसके बाद में यहाँ पर हम बात करते हैं soldier clerk oblique store keeper technical की, ठीक है। इनकी जो एज लिमिट होगी वो साढ़े सत्रह से तेईस साल होगी। एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में इनकी डेट ऑफ बर्थ होना अनिवार्य है। यहाँ पर दोस्तों हाइट होगी आपकी एक सौ बासठ सेंटीमीटर, वेट पचास के जी और चेस्ट सेवेंटी सेवन सेंटीमीटर। तो क्लर्क और स्टोर कीपर में आपको भर्ती होने के लिए ट्वेल्व प्लस टू यानी कि इंटरमीडिएट एग्जाम पास होना जरूरी है, आर्ट्स कॉमर्स साइंस किसी भी सब्जेक्ट में, और आपके जो टोटल मार्क्स होंगे वो सिक्सटी परसेंट से कम नहीं होना चाहिए। और दोस्तों आपके किसी भी सिंगल सब्जेक्ट में पचास परसेंट से मार्क्स कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। लेकिन आपको यहाँ पर एक और शर्त है इनकी कि ट्वेल्थ में आपके पास में इंग्लिश होना अनिवार्य है। उसके बाद हम दोस्तों हम बात कर लेते हैं physical fitness test at rally site. तो जो जब आप रैली साइट पर पहुंचेंगे शहीद भगत सिंह स्टेडियम पे, तो आपके पास में जो सबसे पहले आपका टेस्ट होगा वो होगा आपका फिजिकल। उसमें से भी दोस्तों सबसे पहले आपका डॉक्यूमेंटेशन होके सबसे पहले फिजिकल में आपका वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर की रनिंग होगी। तो वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर की रनिंग होगी आपकी, जिसके लिए आपको दोस्तों पास करना होगा पाँच मिनट तीस सेकंड से पहले। तो अगर आप पाँच मिनट तीस सेकंड से पहले पास करते हैं तो आपको दिया जाएगा ग्रुप वन, जिसके लिए आपको साठ मार्क्स दिए जाएंगे, मतलब सिक्सटी मार्क्स आपको दिए जाएंगे अगर आप पाँच मिनट तीस सेकंड से पहले रेस को कंप्लीट कर देते हैं। उसी तरह से दोस्तों ग्रुप सेकंड है पाँच मिनट इकतीस सेकंड से पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड के बीच में। तो अगर आप पाँच मिनट इकतीस सेकंड से पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड के बीच में अपनी रेस पूरी करते हैं तो आपके लिए मार्क्स मिलेंगे फोर्टी एट। ठीक है, यहाँ पर दोस्तों रनिंग का मैंने आपको क्लियर कर दिया है। अभी बात कर लेते हैं पुलअप्स की। तो ये पुलअप्स जिसको हम बीम बोलते हैं, अगर आप दस लगाएंगे तो आपको चालीस मार्क्स मिलते हैं। नौ पुलअप्स अगर आप लगाएंगे तो आपको तैंतीस मार्क्स मिलते हैं। आठ पुलअप्स आप लगाएंगे तो आपको सत्ताईस मार्क्स मिलते हैं और अगर आप सात पुलअप्स लगाएंगे तो आपको इक्कीस मार्क्स और छः में आपको सोलह मार्क्स। ठीक है, तो अगर आप यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि अगर आप छः पुलअप्स भी लगाते हैं तब भी आप पास हो जाते हैं, लेकिन आपके जो मार्क्स हैं वो चालीस से कम होकर सोलह मार्क्स ही आपको ओनली मिलेंगे। तो इस तरह से आपके चौबीस मार्क्स जो है वो कम हो जाएंगे, जिससे आपके लिए भर्ती होने में मेरिट में थोड़ी सी दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपके लिए एक अच्छी बात यह भी है कि जिन बच्चों पे दस पुलअप्स या फिर बीम नहीं लगती हैं वो छः पुलअप्स लगाकर भी पास हो सकते हैं, लेकिन उनके लिए फिर रिटन एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा मेहनत करनी होगी। उसके बाद में दोस्तों आपको नाइन फीट डिच और जिग जैग बैलेंस होगा। तो इन दोनों के लिए आपको नीड टू क्वालिफाई करना होता है, मतलब केवल क्वालिफाई करना है, इनको आपको पास करना है, इसके लिए आपको कोई भी मार्क्स नहीं दिया जाएगा। ये दोस्तों जो नोटिफिकेशन है इसको आप डाउनलोड कर लें। इस वीडियो के नीचे मैं आपको इसका लिंक दे दूंगा, आप यहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं और पूरी नोटिफिकेशन को पढ़ लें। फिर भी अगर कोई डाउट हो तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में आके हमें कमेंट करके ज़रूर पूछें, हम आपके हर कमेंट का जवाब देंगे। ठीक है, तो यही थी दोस्तों आज की भर्ती के बारे में। यहाँ पर बहुत सारी डिटेल्स दी हुई है। एक चीज़ मैं आपको और बता देना चाहता हूँ, एनसीसी। ठीक है, तो NCC A B C certificate and Republic Day parade certificate should have photographs of the candidates duly attested by signing authority. Provision of NCC A B C pass certificate will only be accepted if authenticated by concerned NCC group commanders. तो आपके पास में अगर NCC A B C certificate या फिर आपके पास में रिपब्लिक डे परेड का सर्टिफिकेट है तो उसके ऊपर आपका फोटोग्राफ होना जरूरी है, जो कि अटेस्टेड होगा साइनिंग अथॉरिटी। अब साइनिंग अथॉरिटी यानी कि इशूइंग अथॉरिटी कौन सी होगी आपकी, जो भी आपका एनसीसी हेड बटालियन का हेडक्वार्टर है। ठीक है, तो वहाँ से आपको उसको अटेस्टेड कराना जरूरी है। तो यही थी दोस्तों भर्ती के बारे में डिटेल। और candidates will report at three A M at entry gate of rally ground.
Gate would close at नौ तीस एम एवरी डे, ठीक है। तो आप अगर जब भर्ती देखने जाएंगे तो आपको तीन बजे वहाँ पर रिपोर्ट करना जरूरी है शहीद भगत सिंह इंटर शहीद भगत सिंह स्टेडियम में, जो कि सिरसा हरियाणा में है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, जो कि एकदम करेक्ट वीडियो है और आप इसमें भर्ती हो सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को ऐसी ही वीडियोस पाने के लिए सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।